दिल्ली, राजस्थान सहित देश के इन राज्यों में भारी बारिश, मौसम विभाग का ताज़ा अपडेट। मौसम विभाग के अनुसार उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में भारी से बहुत भारी बारिश होगी। राजस्थान, हरियाणा, चंडीगढ़ और हिमाचल प्रदेश के विभिन्न इलाकों में भी 15 सितंबर तक जमकर मेघ बरसेंगे। सितंबर के 15 से 17 तक छत्तीसगढ़ में, मध्य महाराष्ट्र में 12 सितंबर को, असम और मेघालय में 13 और 14 सितंबर कर भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा नगालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार और ओडिशा में भी 15 सितंबर तक अलग अलग स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। उत्तराखंड के पर्वतीय जिलों में भारी से भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र ने देहरादून समेत हरिद्वार, पौड़ी, बागेश्वर, नैनीताल, चंपावत और ऊधमसिंह नगर जिले में बिजली चमकने के साथ भारी से भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। उत्तरकाशी, टिहरी, चमोली, रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ जिले में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में पिछले 24 से लगातार बारिश हो रही है। भारी बारिश के कारण यूपी सरकार ने स्कूलों को बंद करने के आदेश जारी कर दिए हैं। वहीं दिल्ली में भी लगातार बारिश से कई इलाकों में जलभराव हो गया है। आईएमडी ने दिल्ली में आज के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने उत्तराखंड में 14 सितंबर को भारी बारिश की संभावना जताते हुए रेड अलर्ट जारी किया है। तीस्तन, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर और त्रिपुरा आज ऑरेंज अलर्ट पर हैं। बांग्लादेश के ऊपर कम दबाव क्षेत्र के कारण उत्तर पूर्वी राज्यों में भारी बारिश होने की संभावना है। आईएमडी ने मानसून के बारे में एक तात्कालिक चेतावनी जारी की और कहा कि मौजूदा मौसम प्रणाली अगले नौ घंटों तक उत्तर भारत के क्षेत्र को प्रभावित करेगी। राजस्थान में बारिश के चलते पार्वती बांध के 10 गेट खोलकर पानी छोड़ा जा रहा। धौलपुर व आसपास के इलाकों में लगातार हो रही बारिश के चलते पार्वती बांध के 10 गेट खोलकर पानी छोड़ा जा रहा है। पार्वती बांध के गेट खुलने से 50 गांवों में संकट आ खड़ा हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार मध्य प्रदेश पर बना दबाव आज दक्षिण पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पहुंच गया है। केंद्र ने बताया कि अगले 24 घंटे में इसके उत्तर की ओर बढ़ने और कमजोर होकर वेल मार्क लो प्रेशर बनने की संभावना है। मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, बरेली, पीलीभीत और आसपास के इलाकों में भारी से बहुत भारी बारिश का अनुमान है।
साथ ही सिद्धार्थनगर, गोंडा, बलरामपुर, सीतापुर और सहारनपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी जिले में भारी बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही मुजफ्फरनगर, अमरोहा, शाहजहांपुर, संभल, मेरठ, बदायूं और आसपास के इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। कुशीनगर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, गोरखपुर, संतकबीर नगर, बस्ती, लखीमपुर खीरी और सीतापुर में बादल गरजने और बिजली गिरने की संभावना है। एमपी में मानसून की स्ट्रांग एक्टिविटी की वजह से 28 जिलों में तेज बारिश हुई। रायसेन जिले के बेगमगंज में पराशरी नाला उफान पर होने के कारण सागर भोपाल मार्ग बंद हो गया। बालाघाट में तेज बारिश और बाढ़ के कारण दो गर्भवती महिलाओं का रेस्क्यू किया गया। टीकमगढ़ के सुजारा डैम के बारह गेट खोलने से बुधवार को धसान नदी में अचानक पानी का जलस्तर बढ़ गया, जिससे आसपास के क्षेत्रों में भी जलभराव की नौबत बन गई। इस दौरान दो किसान खेत में फंस गए, जिन्हें बचाने के लिए आर्मी और एनडीआरएफ से मदद मांगी गई। छतरपुर के बम्होरी में एक दर्जन मकानों में पानी भर गया। यहां फंसे 50 से अधिक लोगों का एसडीआरएफ ने रेस्क्यू किया। जानकारी के मुताबिक मंडला जिले में नर्मदा नदी उफान पर पहुंची हुई है। कई नदियां अपने सामान्य स्तर से अधिक ऊंचे पर बह रही है। Mandla Nagpur, Mandla Kanha national park, Nainpur Seoni और मंडला डिंडोरी मार्ग पर ट्रैफिक की समस्या हुई है। इन सभी इलाकों में बारिश होने के कारण हालात बाढ़ जैसे हो गए हैं। इन दिनों भी बालाघाट और सिवनी जैसे इलाकों में भारी बारिश हो रही है। इस साल Mansoon Mansoon अपने पूरे फॉर्म में है, इसीलिए राजस्थान राजस्थान के कई जिलों में भारी बारिश के चलते 25 साल से सूखे पड़े बांधों में पानी की आवक होने से लोगों में खुशी का माहौल है। वहीं दूसरी ओर मूसलाधार बारिश से लोगों का हाल बेहाल हो गया है। ताजा हालात के मुताबिक बारिश का यह दौर अभी 48 घंटे और जारी रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र आईएमडी के मुताबिक वेलमार्क लो प्रेशर आज फिर से तेज हो गया है और डिप्रेशन बन गया है। फिलहाल यह उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश के ऊपर है। अगले 24 घंटे में इसके उत्तर पश्चिम दिशा में पश्चिमी यूपी की तरफ आगे बढ़ने की प्रबल संभावना है। मौसम विभाग ने राजस्थान के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना जताई है। डॉट आईएमडी के अनुसार 14 सितंबर को भरतपुर, जयपुर, कोटा और अजमेर संभाग में बारिश की संभावना है। जयपुर मौसम केंद्र आईएमडी जयपुर की तात्कालिक चेतावनी के अनुसार धौलपुर, बारा, पाली, अजमेर, जयपुर, सवाई माधोपुर जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है।
इसके अनुसार कुछ जिलों में मेघगर्जन के साथ हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। बिहार में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदलने वाला है। राजधानी पटना समेत पूरे प्रदेश में शुक्रवार से दो तीन दिनों तक हल्की से भारी बारिश के आसार हैं। इस दौरान गरज-तड़क यानी वज्रपात की आशंका भी बनी रहेगी। इस संबंध में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। विभाग के अनुसार शुक्रवार को राज्य के पूर्वी और मध्य भागों में गरज तड़क के साथ हल्की बारिश हो सकती है। वहीं नवादा, गया, जमुई, बांका, मुंगेर और लखीसराय जिले में भारी बारिश की आशंका है। 14 सितंबर को बिहार के अधिकतर जिलों में वज्रपात व मेघगर्जन के साथ बूंदाबांदी के आसार हैं। इस दौरान कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, मुंगेर और भागलपुर में भारी बारिश की चेतावनी है। 15 सितंबर को कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, गया, जहानाबाद, भोजपुर, बक्सर, नालंदा, शेखपुरा, लखीसराय और मुंगेर में भारी बारिश का येलो अलर्ट है। बिहार में पिछले कई दिनों से बारिश नहीं होने से लोगों को उमस भरी गर्मी का एहसास हो रहा है। गुरुवार को राजधानी सहित प्रदेश के 34 शहरों के अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी हुई। पटना के अधिकतम तापमान में एक दशमलव छह डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हुई। राजधानी का अधिकतम तापमान 35.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। प्रदेश का सबसे गर्म जिला सैंतीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस के साथ मधुबनी रहा। लेकिन शुक्रवार से बारिश होने के बाद लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद।